नमाश्कार जैश्री किष्णा मेरा के शिवानिया शुचनल में आपको बहुत अगत करता हूँ यह जो मैं आपको जिवतिश्य कुछ अनुकर सुत्र बता रहा हूँ उसका पार्ट थ्री है वीडियो ने पार्ट थ्री है इससे पहले दो वीडियो हो जुगे हैं तो कारेंड धन कैसा रहेगा तो धन कैसा रहेगा इसके लिए आप क्या करेंगे कैसे इस्तेवाल किया इसको धन को देखने के लिए किसी भी भाव के जो 6-8-12 भाव होते हैं वो हमेशा उस भाव की हानी को शोगरते हैं देखे लगन के जो 6-8 और 12 भाव हैं वो basically संगर्श को, हानी को कले को परिशारियों को शोगरते हैं तो अगर आपने किसी भाव का हानी देखनी है या आपने दिखना है कि धन कैसा रहेगा आपके पास तो जाहिर है कि आप उस भाव के छटे आठ फे बारों भावों में जिसे सपोस्थ कि धन के बारे में आपने स्टडी करनी है तो पहले तो कुंडली बना लिजिए अगर यहां से आपको आडिया ना हो वैसे तो यहां सिंपल है कि धन से छटा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे यह वाला हो गया लेकिन फिर भी मैं इसके अलावा आपको यहां बना जेता हूँ इसको आप कुंडली बना लिजिए धन भाव की इससे ज़्यादा चाड़ी आपको रहेगा यह दो हो गया, तीन हो गया, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, एक अब इसका जो नुकसान है वो कौन सा भाव बताएगा लगन का नुकसान बताते हैं छटा, आठवा और बर्म तो धन का नुकसन बताएगे चटा, यानि यहां से यह वाला यह भाव, जो की इस कुंड़ी में साथवा भाव है, आपका यह वाला भाव, जो इस कुंड़ी में नवा भाव है, और आपका यह वाला भाव, जो आपका यह वाला भाव है, तो यह तीन भाव आपके धन की हा अगर इन भावों में आपके भाव ये कमजोर है भावों पे शुब ग्रव की दरस्टी नहीं है पाप ग्रव की दरस्टी है या भाव पाप कत्री यूग के अंदर बैठा हुआ है भाव में भावेश अगर बैठा है तो वो नीच की राशी में बैठा है तो अगर ये भाव क दिहानी होगी, धन के मामले में आपको बहुत संगर्ष करना पड़ेगा. और किसी भी भाव का जो फाइदा बताते हैं, वो कौन बताता है? देखे, लगं का जो योग, लगं जो फाइदा बताता है वो बताता है, एक पांच, नौ, तिरिकुन. किसी भी भाव के फाइदों को उसका त्रिकौन बताता है ये लगन में आप कहते हैं जब भी आपको कोई चीज अच्छी देखनी होती है तो आप कहते हैं कि यार त्रिकौन में चला गया त्रिकौन में कोई स्वामी आ गया त्रिकोन में कोई ग्रह बैठ गया तो वो अच्छे फल देगा इसके मतलब आप ये मात मानते हैं कि त्रिकोन के जो स्वामी होते हैं वो शुब होते हैं और त्रिकोन अच्छा माना जाता है तो 6-8-12 अशुम माने जाते हैं त्रिकोन जो है वो आपके शुम माने जाते हैं तो किसी भाव का अगर आपको बड़त देखनी है प्रद्धी देखनी है तो उस भाव का त्रिकोन भाव जरूर देखिए अगर आप देखना चाहते हैं किसी भाव का व्रद्धी कि धन की व्रद्धी मैं देखना चाहता हूँ तो धन का त्रिकोन देखिए जैसे मैंने पीछे आपको बताया है धन का त्रिकोन कैसे निकालते हैं दो छे दस पीछे बताया था आपको तो धन का त्रिकोन देखने के लिए हमने धन भाव को कुंडली बना लिया अब इसका त्रिकोन कौन सा हुआ एक तो ये वाला कि त्रिकोन हो गया याना त्रिकोन हो गया यानि दो छे दस तो छे नंबर यहां पर कहां पर आ रहा है छटे भाव में तो देखे एक तरीकी से लगन के इसाफ से चटा भाव जो है आपका वो गरण हो गया जब हम लगन की बात कर रहे हैं तब चटा भाव आपका संदर्श का भाव हो गया बट जब हम धन की बात कर रहे हैं तो ये चटा भाव धन से संबन्नित हो गया यह वाला भाव आपका दो छे दस इसके इंदर आपकी चीज़ आ सकती है कि यह आपको चीज़े बताएंगी कि धनकी वरद्धी आपकी होगी या नहीं होगी अगर इन भावों में छे दस या आप यहां देख लिए इसको यहां कर लिए मैं तो यहां से कुंडली साब को वैसी बता पा रहा हूँ कि नहीं तो सिंपल तरीका यह है कि जिस भाव की आप study कर रहे हैं उस भाव का लगन बना लीजिए लगन आपगे कुंडली बना लीजिए ग्रह वैसी बठा देजिए और उसके बाद आप देखिए तो हमें देखना अगर हमारा शुब ग्रहों से दिरस्ट है शुब ग्रहें इसके अंदर बेठे हैं पाफ ग्रहों की दिरस्टीच पर नहीं है इनके स्वामी अच्छे बैठे हैं तर्ष्ट में हैं केंदर में वारुवा कमजोर है पाप गुरहों से द्रस्ट है तो सीधी बाद समझे कि जो आप भाव जिसके वारे में आप डिसकस कर रहे हैं सोच रहे हैं उस भाव में हानी होने वाली है जानी अगर आप देखने चाहते हैं कि मेरा सुक कैसा रहेगा अगर सुक का छटा आटवा तो आपको सुक बहुत बढ़िया मिलेगा नहीं तो प्रॉब्लम मिलेगी इसके अंतर और इसी प्रकार सुक की व्रद्धी देखनी है आपने तो सुक का त्रिकौन देख लिजिए तो किसी भाव की व्रद्धी आपने देखनी हो तो उसका आप छटे आठे बारवा भाव तो उससे आपको यह सारा आडिया लग जाता है इसमें में एक चीज आपको और बता हूँ है कि क्योंकि मैं आपको केवल सूतर बता रहा हूँ तो उसमें सूतर में यही ध्यान रखिए कि किसी भी कुंडली में जैसे यहाँ पर देखिए आप नौ और आप बारे राशी य तो यहाँ दस आएगा यहाँ तो केंद्र और त्रिकोंड का स्वामी होने शनी बहुत लाबकाली हो जाता है तो शनी जहां बैठेगा उस भाव को लाब पहुंचाएगा बिकास वो एक योग कारीक रहे है आप यह कुंडली के लिए पूम योग कारीक रहे है लेकिन यह ध द्रस्टी हमेशा अच्छी देने वाली है फाइदा देने वाली होती है पाप ग्रहे कौन से हैं आपके पाप ग्रहे आपके हैं शनी मंगल प्रूर ग्रहे बने को बोलते हैं सुर्य राहू कीतू इनकी द्रस्टी जहां पड़ेगी जिस भाव पे पड़ेगी उस भाव की ह खानी होगी बले ही ये ग्रह कुडली में अच्छे ग्रह क्यूウ ना हो उस से कोई लेना, द्रस्टी इनकी हमेशा पूरी रहेगी और शुभ ग्रह पर ये ग्रह द्रस्टी डालेगे उस रहे ये ग्रह अगला सुत्र में आपको बता हूँ जैसे यहां पर इसको हम ऐसे ले लेते हैं अब उसमें क्यूंकि मैं यह जो दिखाना चाहरा था आपको जैसे यहां पर एक कुंडली में व्रश लगन की बनाता हूं व्रश लगनी कुंडली आप देखिए यहां अगर आप देखेंगे व्रश लगनी कुंडली को यहां तो मेशलेनी कुंडली थी, मैं वरशलेनी बना रहा हूँ यह दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, एक इस कुंडली में अगर आप शरी देखें, तो शरी के पास दो घर आये हैं एक तो 9th house आया है, एक 10th house आया है वो इस कुंडली के लिए पूर्ण योक्तरी ग्रह के लाता है तो आपका शरी जो है, वो इस कुंडली के लिए बहुत ही positive है बहुत positive है, लेकि suppose कीजिए, कि शरी यहां बैठा है और यहां पर मंगल ग्रह है, शे, बुद्ध ग्रह है, कोई भी ग्रह है तो शनी की द्रस्ती हाँ पड़ रही है, साथी द्रस्ती तो शनी बुद्ध पे द्रस्ती डालेगा, तो बुद्ध के जो भाव है, उनका result भी कम हुआ बुद्ध के भाव कौन कौन से है, यह वाला भाव है, बुद्ध का, यह वाला भाव है क्योंकि ये बताया है कि जो पाप ग्रह हैं उनके द्रस्टी हमेशा गबड होगी आप ये बहुल जाएए कि ये पाप ग्रह है और पूर्ण योगकारी है लेकि द्रस्टी इसकी हमेशा नुक्सान देने वाली होगी जहां द्रस्टी डालेंगे उस भाव की आहाने करेंगे यानि यहां द्रस्टी डालेंगे तो पहले भाव की आहाने करेंगे बुद्ध पर द्रस्टी डालेंगे तो जो बुद्ध के भाव है उनकी आहाने करेंगे तो ये आपको समझ आया होगा तो इसलिए इस चीज से कोई इसका लिंक नहीं है कि पाप ग्रहा है गर अच्छी भावों के स्वामी हो तो अच्छी दिस्ट्री हो जाएगी पाप ग्रहों के दिस्ट्री हमेशा आशुब रहेगी और शुब ग्रहों के दिस्ट्री हमेशा आशुब रहेगी जब भलाई वो अशुमस्तान के स्वामी क्यों ना हो आशा करता हूँ आप कोई समझ माया होगा समझ माया होगा तो कार्डली सस्ट्राइक जूर कीजेगा मेरा मोटिवेशन मना रहेगा धन्यवाद थैंक्यू वरी मच्ट जैश्री किश्ण